Hello everyone, welcome back to another video. तो इस वीडियो में मैं बहुत ही ब्यूटीफुल डिज़ाइन आपके साथ शेयर करूंगी, जिसे आप ladies cardigan में, girls cardigan में या बेबी स्वेटर में किसी भी प्रोजेक्ट में आप बनाएंगे तो बहुत सुंदर बनकर तैयार होगा। देखिए ये जो बॉर्डर का डिज़ाइन है ये मैंने अभी अपलोड किया हुआ है डिज़ाइन इसका। अब मैं इसके ऊपर जो मैंने डिज़ाइन डाला है वो मैं आज आपके साथ शेयर करूंगी। और ये देखिए कितना सुंदर डिज़ाइन हमारा बनकर तैयार होता है। ये देखिए सीधी साइड से ऐसा लगेगा और जब हम इसको उल्टी साइड से देखेंगे तो ये डिज़ाइन देखिए ऐसा रहेगा। और ये देखिए कितना सुंदर लग रहा है, ये उल्टी तरफ से भी बहुत सुंदर लग रहा है। तो और ये सीधी तरफ से है, हमारा उभरा उभरा डिज़ाइन एकदम बनकर तैयार हो रहा है। और इसे बनाना बहुत आसान है। ये आठ सिलाइयों का डिज़ाइन है और ये बहुत ही आसानी से आपको समझ में आ जाएगा। ये सत्रह सत्रह के मल्टीपल से हमने फंदे डाले हुए हैं, यानी कि सत्रह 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 सत्रह, यानी सत्रह छिक्के एक सौ उन्नीस, एक सौ उन्नीस फंदे और दो फंदे इधर और दो फंदे इधर, यानी कि पूरे हमने एक सौ तेईस फंदे इसमें डाले हुए हैं डिज़ाइन को सेट करने के लिए। और देखिए ये वैसे डिज़ाइन पंद्रह फंदों का है, लेकिन ये जो दो फंदे हमने ये उल्टे उल्टे करके बनाए हैं, इसको लेकर ये सत्रह फंदे हो रहे हैं। तो फ्रेंड्स डिज़ाइन बहुत सुंदर है और इसे बनाना भी उतना ही इजी है, आपको फटाफट समझ में आ जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम बनाना। ये देखिए फ्रेंड्स, इसमें मैंने सिलाई में सत्रह दूनी चौंतीस प्लस दो फंदे एक्स्ट्रा लिए हैं डिज़ाइन को सेट करने के लिए, यानी कि छत्तीस फंदे मैंने इस सिलाई में ले लिए हैं। तो जो हमारा डिज़ाइन है ना, डिज़ाइन हमारा रॉन्ग साइड से स्टार्ट होगा। हम राइट साइड में ये पूरी सिलाई उल्टी उल्टी बनाकर तैयार कर लेंगे। ये देखिए पूरी सिलाई हमने उल्टी उल्टी बना लेनी है। ये सीधी साइड से है हमारा, तो सीधी साइड से ये डिज़ाइन स्टार्ट नहीं होगा, सिर्फ उल्टी साइड से ही होगा। तो पहले इस रो को हम उल्टा उल्टा बनाकर कंप्लीट कर लेते हैं। तो इस रो को पूरी उल्टी उल्टी बनाकर तैयार कर लेते हैं, फिर मैं आपको दिखाती हूँ उल्टी साइड से कैसे डिज़ाइन हमारा डलेगा। तो देखिए फ्रेंड्स, ये वाली हमने जो सीधी साइड से पूरी उल्टी उल्टी बनाकर तैयार कर ली है। अब यहाँ से हमने डिज़ाइन को बनाना स्टार्ट करना है। हम दो फंदे पहले उल्टे बनाएंगे। ये दो जो हमने एक्स्ट्रा फंदे डाले ये और, और ये दो फंदे और बनाएंगे, यानी कि टोटल चार फंदे हमने उल्टे बनाने हैं। फिर धागे को पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे, एक दो, फिर धागे को आगे करके दो फंदे उल्टे, ठीक है, फिर धागे को पीछे करेंगे और एक फंदा सीधा बनाएँगे, धागे को आगे करेंगे, एक फंदा उल्टा बनाएँगे, फिर धागे को पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा बनाएँगे और अब धागे को आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे बनाएँगे, धागे को पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे बनाएँगे, धागे को आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे बनाएँगे। अब यहाँ से देखिए आप, ये देखिए यहाँ से लेकर यहाँ तक हमारा सत्रह फंदों का डिज़ाइन है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह। इसी को हमने बार बार रिपीट करना है। अब देखिए चार फंदे फिर से हम बनाएँगे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, जैसे हमने यहाँ पर बनाया था ना चार फंदे उल्टे। फिर धागे को पीछे दो फंदे सीधे, दो फंदे सीधे, एक बना लिया, दो, दो फंदे सीधे हो गए, दो फंदे देखिए सीधे बना लिए। और फिर धागे को आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे बना लेंगे, धागे को पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा, धागे को आगे करेंगे, एक फंदा उल्टा, फिर धागे को पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा बनाएँगे। ठीक है, फिर धागे को आगे करेंगे, अब यहाँ पर दो फंदे उल्टे बनाएँगे, एक, दो, फिर धागे को पीछे दो फंदे सीधे बनाएँगे, फिर धागे को आगे करेंगे और दो फंदे उल्टे बनाएँगे और ये लास्ट के स्टिच के फंदे भी उल्टे बनाकर तैयार कर लेंगे। ये देखिए पूरे हमारे डिज़ाइन हमने सेट कर लिया। ये देखिए चार उल्टे, दो सीधे, दो उल्टे, फिर एक सीधा, एक उल्टा, एक सीधा, दो उल्टे, दो सीधे और चार फंदे ये हमारे, ये दो फंदे उल्टे करके यहाँ तक हमारा डिज़ाइन कंप्लीट हो जाता है। फिर से हमने यहाँ से रिपीट किया है, देखिए चार फंदे उल्टे, यानी कि दो डिज़ाइन हमारे यहाँ पर कंप्लीट हो जाते हैं। और अब देखिए ये हमारी सीधी साइड है, उल्टी तरफ से हमने डिज़ाइन डाल लिया, अब ये हमारी सीधी साइड है। अब यहाँ पर देखिए दो फंदे ये हमारे उल्टे बनेंगे, एक, दो, ठीक है। और यहाँ पर देखिए ये दो सीधे फंदे हैं तो हमने सिलाई में ऐसे धागे को अपनी ओर ही रहने देंगे और यहाँ जाली डालेंगे और दो फंदे सीधे बना लेंगे, एक, दो, ठीक है। तो धागे को आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे बनाएँगे, एक, दो। अब यहाँ पर देखिए दो फंदे सीधे हैं तो दो फंदे पीछे सिलाई को कर, धागे को करके सीधे फंदे बना लेंगे। अब यहाँ पे देखिए ये उल्टा है, ये सीधा है, ये उल्टा है, क्योंकि यहाँ पर हमने देखिए सीधा उल्टा और एक सीधा फिर एक उल्टा एक सीधा बनाया था ना, तो ये उल्टी साइड होकर ये उल्टा हो गया, ये सीधा हो गया और ये उल्टा हो गया। तो इसको हमें तीन का एक करना है। तो देखिए दो फंदे हमने ऐसे ले लेने हैं, इस सिलाई में उतार लेने हैं और ये वाला फंदा इसको सीधा बुन लेना है और ये वाला फंदा इसके ऊपर से ऐसे दो फंदे हैं जो इसके ऊपर से स्किप कर देना है, ठीक है। और फिर से दो फंदे सीधे, एक, दो, धागे को आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे, फिर धागे को पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे बना लेंगे, ठीक है। अब अब यहाँ से देखिए, यहाँ से लेकर यहाँ तक एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सोलह फंदे हमारे यहाँ हो गए हैं। देखिए यहाँ पर हमने तीन का एक किया था तो एक फंदा हमारा इस तरफ से कम हुआ और एक फंदा हमारा इस तरफ से कम हुआ, यानी कि यहाँ तो हमने एक फंदा बढ़ा दिया था जाली डालकर, ये देखो। अब यहाँ पे भी हम जाली डालकर बढ़ा देंगे। तो सिलाई पे ऐसे हमने लपेटना है, तो हमारे टोटल सत्रह फंदे हो गए हैं। और फिर से हमें डिज़ाइन स्टार्ट करना है। ये देखिए दो फंदे उल्टे, ठीक है। फिर से देखिए, ये देखिए सीधे फंदे हैं ना, तो धागे को अपनी ओर ही रहने देंगे और यहाँ पर जाली डालते हुए दो फंदे सीधे, फिर से दो फंदे उल्टे, फिर धागे को पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे, और फिर से यहाँ पे देखिए तीन का एक करना है। देखिए ये उल्टा है, ये सीधा है, ये उल्टा है, तो इसको ऐसे सिलाई में ले लेना है दो फंदे और ये फंदा इसको सीधा बुन लेंगे। और ये है दो फंदे जो नहीं बुने थे इनको इसके ऊपर से स्किप कर देंगे। ये देखिए एक फली सी आनी चाहिए, जैसे हम वी गला बनाते हैं ना, सेम वैसे ही फली आनी चाहिए यहाँ पर। अब ये देखिए दो फंदे हमारे ये सीधे हैं तो इनको सीधे बना लेंगे, दो सीधे। धागे को आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे, एक, दो, ठीक है। फिर धागे को पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे हैं, एक, और दो। अब देखिए यहाँ पर हमने जाली डालनी है। तो धागे को अपनी ओर करेंगे क्योंकि यहाँ उल्टा बनाना है तो यहाँ जाली डालते हुए दो फंदे उल्टे बना लेंगे। ये देखिए सीधी रो कंप्लीट। अब हम उल्टी रो में आ गए हैं, यानी कि थर्ड रो में। अब यहाँ पर देखिए दो फंदे उल्टे बनाएँगे, एक, दो। और अब देखिए यहाँ पर ये उल्टे फंदे हैं तो इसको हम धागे को पीछे करके यहाँ पर सीधा फंदा बना देंगे इसको। फिर धागे को आगे करेंगे, ये दो उल्टे दिख रहे हैं तो इनको उल्टा बना लेंगे। धागे को पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे दिख रहे हैं, सीधा बना लेंगे। फिर धागे को आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे, एक। फिर धागे को पीछे करेंगे, ये देखिए, ये दो उल्टे बना लिए। अब ये भी जैसे हमने ये सीधे फंदे हो गए थे ना इस तरफ़ तो पाँच फंदे हमने उल्टे बनाने हैं। दो हो गए हमारे, ये तीन, चार, पाँच। फिर दो फंदे सीधे धागे को पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे बनाएँगे, ठीक है। फिर देखिए, अब यहाँ पर देखिए, दो फंदे हमने ये उल्टे हैं तो दो फंदे उल्टे बना लेंगे। ये देखिए दो फंदे उल्टे बनाने के बाद धागे को पीछे करेंगे। ये देखिए जाली वाला फंदे को हम धागे को पीछे करके सीधा बना लेंगे। फिर देखिए धागे को आगे करेंगे, दो फंदे ये उल्टे दिख रहे हैं, इनको उल्टा बना लेंगे। दो फंदे हमने उल्टे बना लिए इसके। अब धागे को पीछे करेंगे, ये देखिए ये देखिए जाली वाला फंदा हमने सीधा बना लिया, धागे को आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे, धागे को पीछे दो फंदे सीधे। मतलब हमने जैसा यहाँ तक बनाया है सेम वैसे ही रिपीट कर लेना है। ये देखिए पांच फंदे उल्टे बना लेंगे अब, पांच, ठीक है। धागे को पीछे दो फंदे सीधे, धागे को आगे दो फंदे उल्टे बना लेंगे। और ये देखिए जाली वाला फंदा है ना, ये वाला जाली वाला फंदा है, इसको सीधा बना लेंगे धागे को पीछे करके और धागे को आगे करके दो फंदे लास्ट के उल्टे बना लेंगे। थर्ड रो कंप्लीट हो गई है। फोर्थ रो देखिए, फोर्थ रो में क्या करना है, सीधी तरफ से है ये दो फंदे उल्टे। अब देखिए फ्रेंड्स ये हमारी इस तरफ है और यहाँ पर हमने जाली डालनी है। तो धागे को ऐसे करके ये वाला फंदा हमने उल्टा बनाना है। ये देखिए यहाँ पर जाली भी डल गई और ये फंदा उल्टा भी बन गया, क्योंकि ये फंदे हमारे सीधे हैं तो यहाँ पर ये उल्टे होने चाहिए, इसलिए हमने उल्टा बनाया, क्योंकि ये वाला फंदा हमारा सीधा आ रहा है ना, तो अब यहाँ पर उल्टा आना चाहिए, इसलिए उल्टा बना दिया और यहाँ पर जाली भी डाल दी। फिर धागे को पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे बना लेंगे।
अब दो फंदे उल्टे धागे को पीछे करेंगे। अब यहाँ पर देखिए एक फंदा सीधा बनाएँगे और यहाँ पर देखिए ये जो फली है ना, यहाँ पर तीन का एक करेंगे। तो यहाँ देखिए ये यहाँ पर हमने फली बनानी है तो दो फंदे देखिए ऐसे उतार लेंगे और ये वाला फंदा सीधा बना लेंगे इसको। और ये जो दो फंदे हैं ना, इसको इसके ऊपर से स्किप कर देंगे ऐसे। ये देखिए फली बन गई हमारी। और ये वाला फंदा फिर सीधा है तो सीधा बना लेंगे इसको, ठीक है। फिर धागे को आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे, एक दो। अब देखिए धागे को पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे हैं, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए ये वाला फंदा जो उल्टा है इसको धागे को आगे करेंगे, उल्टा बना लेंगे। अब यहाँ पर हमने जाली डालनी है, ये हमारी सीधी रो है तो यहाँ पर हमने जाली डालनी है और ऐसे लपेट कर सिलाई पर जाली डाल देनी है और ये दो फंदे उल्टे बना देने हैं, एक दो। अब फिर से देखिए यहाँ पे उल्टा है तो इसको लपेट कर इस सिलाई पर ऐसे फिर से उल्टा बना देना है, एक फंदा उल्टा, फिर दो फंदे सीधे, फिर धागे को आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे, एक दो, फिर धागे को पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे, सॉरी एक फंदा सीधा। फिर अब यहाँ तीन का एक करना है हमने, दो फंदे ऐसे उतार लेंगे और तीसरा फंदा ऐसे सीधा बनाकर ये दो फंदे इसके ऊपर से ऐसे स्किप कर देंगे। सबसे आसान तरीका हमारा तीन का एक करने का यही है, फली बनाने का बहुत ही आसान तरीका है। और ये एक सीधा फंदा, फिर धागे को आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, दो फंदे सीधे। अब यहाँ पर देखिए ये उल्टा फंदा है तो धागे को आगे करके उल्टा बना लेंगे, फिर ऐसे सिलाई पर धागे को लपेटेंगे और दो फंदे जाली डालते हुए दो फंदे उल्टे बना लेंगे। ये देखिए यहाँ पर जाली भी पड़ेगी। अब ये देखिए हमारी फिफ्थ रो है, फिफ्थ रो, दो फंदे उल्टे, एक दो। अब यहाँ पर देखिए ये फंदा सीधा है ना, तो धागे को पीछे करेंगे और इसको सीधा बना लेंगे, ठीक है। एक फंदा सीधा बना लिया, फिर ये दूसरा फंदा भी सीधा बना लिया, फिर धागे को आगे दो फंदे उल्टे, जो जैसे फंदे दिख रहे हैं हमको सेम वैसे ही हमने बना लेने हैं। दो फंदे सीधे, फिर धागे को आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे, तीन फंदे उल्टे हैं यहाँ पे, तीनों फंदे उल्टे बना लिए, फिर धागे को पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे, और फिर धागे को आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे बना लेंगे, धागे को पीछे। अब ये देखिए ये फंदा सीधा है तो इसको सीधा बनाएँगे और ये जाली वाला फंदा भी सीधा बना लेंगे। और फिर धागे को आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे बना लेंगे, धागे को पीछे करेंगे, ये वाला जाली वाला फंदा सीधा बनाएँगे और ये वाला साथ वाला फंदा भी सीधा बनाएँगे। सेम जैसे हमने यहाँ पे बनाया था ना, सेम ऐसे ही बना लेना है। चलिए इस रो को मैं कंप्लीट कर लेती हूँ, फिर मैं नेक्स्ट छठ छठी रो में आपको दिखाती हूँ। तो फ्रेंड्स देखिए सिक्स रो, दो फंदे उल्टे। देखिए जो जाली पड़ेगी ना वो सीधी तरफ से ही हम डाल, हमें डालना है, उल्टी तरफ से हमने सिर्फ जो जैसे फंदे दिख रहे हैं सेम वैसे ही बना लेने हैं, ठीक है। अब यहाँ पर जाली पड़ेगी, ठीक है, तो हमने धागा अपनी तरफ करा हुआ है और यहाँ पर हमें उल्टे फंदे बनाने हैं दो, तो धागे को हम ऐसे सिलाई पर लपेटेंगे तो जाली पड़ जाएगी और दो फंदे उल्टे भी बन जाएंगे ये वाली, ठीक है। धागे को पीछे दो फंदे सीधे और धागे को आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे बना लेंगे। अब यहाँ पर देखिए ये तीन फंदे सीधे हैं ना, तीन का एक करेंगे, यहाँ पर दो फंदे ऐसे सिलाई में ले लेंगे और एक फंदा ऐसे सीधा बुन लेंगे। फिर ये दो फंदे जो हमने बिना बुने लिए हैं ऐसे इसके ऊपर से स्किप कर देंगे। फिर धागे को आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे बना लेंगे, धागे को पीछे दो फंदे सीधे। अब यहाँ पर देखिए दो फंदे उल्टे हैं तो इनको धागे को आगे करके दो फंदे उल्टे बना लेंगे। अब यहाँ पर हमने जाली डालनी है, धागे को ये देखिए उल्टा बनाना है तो धागे को ऐसे सिलाई पर लपेट देंगे और दो फंदे उल्टे बना लेंगे। अब फिर से यहाँ जाली डालनी है, फिर दो फंदे उल्टे बनाते हुए जाली डालते हुए दो फंदे उल्टे बना लेंगे। सेम वैसे ही जैसे हमने यहाँ पर बनाया है, दो फंदे सीधे, फिर दो फंदे उल्टे, फिर तीन का एक करना है हमने, फली बनानी है, दो फंदे ऐसे उतार लेंगे, एक फंदा ऐसे सीधा बुन के ये इसके ऊपर से ऐसे स्किप कर देंगे। फिर धागे को आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे बना लेंगे, फिर धागे को पीछे एक, दो फंदे सीधे, फिर देखिए धागे को आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे बन रहे हैं। अब यहाँ पर जाली डालनी है, धागे को ऐसे सिलाई पर लपेट कर दो फंदे उल्टे बना लेंगे, ठीक है। सिक्स रो कंप्लीट है। सेवन्थ रो में देखिए दो फंदे सीधे, सॉरी उल्टे, ये तो उल्टे बनी रहे हैं तो इसको उल्टा बना लेना है। अब ये देखिए यहाँ पर दो फंदे हमारे सीधे हो चुके हैं तो ये वाला फंदा हमारा उल्टा जाएगा तो हमने इसको उल्टा बना लेना है, ठीक है। फिर धागे को पीछे करेंगे, दो फंदा सीधा, धागे को आगे दो फंदे उल्टे और धागे को पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे बना लेंगे। अब यहाँ पर देखिए ये वाला फंदा हमारा उल्टा है तो इसको उल्टा बनाएंगे, धागे को पीछे दो फंदे सीधे, ठीक है, धागे को आगे दो फंदे उल्टे, मतलब जो जैसा दिख रहा है ना सेम हमने वैसा बना लेना है उल्टी साइड में। अब यहाँ पर देखिए एक फंदा, दो फंदे सीधे बनाने के बाद फिर ये वाला फंदा उल्टा बनाना है हमने, क्योंकि दो फंदे सीधे होने के बाद उल्टे की बारी है तो उल्टा बनाएँगे। और ये ये भी दो फंदे हमने उल्टे बनाने हैं बीच के, ये वाला फंदा भी जाली वाला भी उल्टा, फिर दो फंदे सीधे, फिर धागे को आगे और दो फंदे उल्टे, धागे को पीछे दो फंदे सीधे, धागे को आगे एक फंदा उल्टा, धागे को पीछे दो फंदे सीधे, धागे को आगे दो फंदे उल्टे, धागे को पीछे करेंगे दो फंदे सीधे। अब ये जाली वाला फंदा उल्टा बना लेंगे और लास्ट के दो फंदे भी उल्टे बनाकर कंप्लीट कर लेंगे सेवन्थ रो को। सेवन्थ रो देखिए हमारी कंप्लीट हो गई है। अब एट्थ रो हमारी सीधी तरफ से देखिए दो फंदे हमारे उल्टे और अब हमने जाली डालनी है तो धागे को अपनी ओर रहने देंगे और इसको, सॉरी ये वाला फंदा सीधा है ना तो धागे को अपनी ओर रहने देंगे और इसको जाली डालते हुए सीधा फंदा बना लेंगे। तो ये देखिए जाली भी पड़ गई और इसको सीधा बनाना है क्योंकि यहाँ पे दो फंदे उल्टे हमारे दिख रहे हैं। तो दो फंदे देखिए उल्टे बना लेंगे, धागे को आगे करके दो फंदे धागे को पीछे करके सीधे। अब धागे को आगे करेंगे, एक फंदा यहाँ पर हमने उल्टा बनाना है। अब यहाँ पर देखिए तीन का एक करेंगे, ये दो फंदे उतार लेंगे ऐसे और ये जो है एक फंदा उल्टा वाला इसको सीधा बना लेंगे और ये दो फंदे इसके ऊपर से स्किप कर देंगे। अब ये देखिए एक फंदा उल्टा बना बचा है तो एक फंदा यहाँ भी उल्टा बचा है। अब इसको भी एक फंदे को उल्टा बना लेंगे, धागे को पीछे फिर दो फंदे सीधे, फिर धागे को आगे करेंगे, एक फंदा दो फंदे उल्टे। और ये देखिए ये वाला फंदा है जो इसको हमने सीधा बनाना है क्योंकि यहाँ पे दो फंदे हमारे उल्टे हो चुके हैं तो ये वाला फंदा सीधा बनेगा, ठीक है। और इस पे हमें ये फंदा उल्टा बनाना है तो धागे को ऐसे लपेटेंगे, जाली डालते हुए दो फंदे उल्टे बना लेंगे। अब धागे को अपनी ओर ही रहने देंगे, ये वाला फंदा सीधा बनाएँगे और जाली डालते हुए इसको सीधा बनाएँगे तो जाली पड़ जाएगी, सीधा फंदा भी बन जाएगा। फिर धागे को आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे बना लेंगे, एक दो, फिर धागे को पीछे दो फंदे सीधे, धागे को आगे दो फंदे उल्टे, सॉरी एक फंदा उल्टा बनाएँगे, फिर तीन का एक करेंगे, धागे को पीछे कर लेंगे, दो फंदे ऐसे उतार लेंगे ऐसे ही बिना बुने और एक फंदे को सीधा बना लेंगे। और ये दो फंदे जो बिना बुने उतारे थे इसके ऊपर से स्किप कर देंगे। धागे को आगे करेंगे, एक फंदा उल्टा, धागे को पीछे दो फंदे सीधे, फिर ये देखिए दो फंदे उल्टे दिख रहे हैं, इनको उल्टा बनाएँगे। अब ये जाली वाला फंदा है, इसको सीधा बनाएँगे क्योंकि उल्टे के बाद सीधे की बारी है तो सीधा बना लिया। अब यहाँ जाली डलेगी, धागे को ऐसे लपेट के दो फंदे उल्टे। ये देखिए हमारी एट्थ रो कंप्लीट हो गई है। और सेम देखिए अब हमने फिर से स्टार्ट करना है, जैसे हमने फ़र्स्ट रो से स्टार्ट किया था ना यहाँ से, सेम हमने अब फिर से वैसे ही स्टार्ट करना है जैसे हमने पहले से स्टार्ट किया था। जैसे फ़र्स्ट रो से हमने स्टार्ट किया था फंदों को, सेम अब हम फिर से स्टार्ट करेंगे। ये देखिए हमने एट्थ रो बना ली है पूरी और कितना सुंदर डिज़ाइन बन रहा है। आप इसको बॉर्डर के मतलब अगर आपको बॉर्डर नहीं बनाना तो आप सीधा इसको स्टार्ट कर सकते हैं। देखिए कितना अच्छा कटवर्क आ रहा है। तो चलिए एक बारी मैं आपको और बता देती हूँ कि इसके ऊपर फिर से हमने कैसे डिज़ाइन को डालना है। देखिए दो फंदे उल्टे, ठीक है। अभी इस फंदे को भी हमने उल्टा बना लेना है। ये देखिए चार फंदे उल्टे हो गए हमारे, धागे को पीछे, फिर दो फंदे सीधे बनाए थे हमने पहले भी फ़र्स्ट रो में जैसे हमने बनाया था, चार फंदे उल्टे बनाए थे, फिर दो फंदे सीधे बनाए थे, फिर दो फंदे उल्टे बनाए थे, फिर धागे को पीछे, फिर एक फंदा सीधा बनाया था, फिर एक फंदा उल्टा बनाया था, फिर एक फंदा सीधा बनाया था, फिर इसके बाद दो फंदे हमने उल्टे बनाए थे, फिर दो फंदे सीधे बनाए थे, फिर धागे को आगे करेंगे और यहाँ पर चार फंदे हमने फिर उल्टे बनाए थे। ये देखिए यानी कि दो फंदे बनाए थे और फिर उसके बाद फिर से यहाँ पर डिज़ाइन स्टार्ट किया था, यानी कि चार फंदे फिर से। ये देखिए जैसे हमने यहाँ से स्टार्ट किया था ना चार फंदे उल्टे, फिर ये चार फंदे से फिर से हमारा डिज़ाइन यहाँ से फिर से स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ से यहाँ तक हमारा सत्रह फंदों का डिज़ाइन है। फिर से हमने चार फंदे उल्टे बना लिए, फिर धागे को पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे बनाएँगे, फिर धागे को आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे, फिर धागे को पीछे, एक फंदा सीधा, फिर एक फंदा उल्टा, फिर एक फंदा सीधा। जैसे फ़र्स्ट रो में हमने बनाया था सेम हमारा ये नाइन्थ रो है। अब फिर से हमने स्टार्ट करनी है एक से लेकर आठ तक, यानी कि एक से लेकर आठ तक आप डिज़ाइन को डालते रहेंगे तो आप मतलब डिज़ाइन को बना सकते हैं। बहुत ही इजी डिज़ाइन है। ये देखिए चार फंदे लास्ट के उल्टे, ये देखिए वो देखिए उल्टी रो में भी हमारा डिज़ाइन कितना सुंदर लग रहा है। ये उल्टी रो है और ये हमारा सीधी तरफ से उभरा उभरा डिज़ाइन है। और इसे आप cardigan में बना रहे हैं ना, नीचे से भी स्टार्ट करेंगे ना आप बिना बॉर्डर के, ये बॉर्डर भी आपका काम करेगा और आपका जो डिज़ाइन है पूरे cardigan का वो भी बहुत सुंदर लगेगा। तो आप इसे, जैसे मैंने ये नीचे बॉर्डर बनाया है ना, आप सीधा ऐसे इसको यहाँ डिज़ाइन से भी स्टार्ट कर सकते हैं, बहुत सुंदर डिज़ाइन बनकर तैयार होगा।
तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो ऐसे ही नई नई वीडियो मैं आपके साथ शेयर करती रहूँगी। तब तक के लिए बाय, thank you. अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो फ्रेंड्स फिर मिलते हैं, तब तक के लिए बाय।